आज मैं बनाऊंगी वेज मियूनिज दोस्ट सेंवीज इसके लिए हमें चाहिए एक वाटी कटी विश इम्ला मिर्ची एक वाटी गाजर बारिक कटी विश इक वाटी गोबी बारिक कटी विश इक कांदा बारिक कटा हुआ मियूनिज बटर हरी चट्नी नमक टेस्ट के हिसाब से आधा चमच काली मिरी पाउडर और ब्रेग अब हम बाउल में डालेंगे शिम्ला मिर्च गाजर गोबी त्याज अब मैं इसमें डालूँगी आधा चमच काली मिर्च पाउडर और साथ के हिसाब से नमक नमक थोड़ा ही डालूँगी मैं मियूनिज में भी नमक होता है अब मैं इसमें सारे मियूनिज एड़ कर लूँगी अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी अब यह अच्छे से मिक्स हो चुका है आप चाहे तो इसमें उबला हुआ भुट्टा भी ले सकते हैं अब हम इसमें बटर लगाएंगे बटर लगाने के बाद अब हम इसमें हरी चटनी लगाएंगे अब हम इसमें मसाला लगाएंगे अब हम दूसरे ब्रेट में भी मसाला लगा लेंगे अब हम इसमें भी हरी चटनी लगाएंगे अब हम इब्रेट को इब्रेट में रब देंगे अब हम इसमें अब इसके उपर मैं बटर लगाऊंगे और इसको फ्राइ पैन में टोस्ट कर लेंगे अब मैं ये बटर वाला हिस्सा नीचे रख देंगे और इसे दीनी आंच पर सेखंगे अब मैं इसके उपर भी बटर लगाऊंगे अब इसे मैं पल्टा लूँगी अब वो साइट को भी मैं टोस्ट कर लूँगी सैन्विश टोस्ट हो चुका है अब मैं इसे प्लेट में निकाल दोगी माशालला हमारे वेज में टोस्ट सैन्विश तैयार हो चुकी है वीडियो पसन आए तो शेर कीजिए लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो कैसी लगी कमेंट में जरूर बताना अल्ला हाफीज